So well, आप भी भाई rbse बोर्ड से इंतजार कर रहे थे अपना प्रवेश पाने के लिए। मैं सीधे सीधे बात कर रहा हूं उन बच्चों की जिन्होंने rbse का टेंथ एंड ट्वेल्थ का जो अभी परीक्षा दी थी उसमें फेल होने के बाद में सप्लीमेंट्री एग्जाम्स दिए थे, जिनका रिजल्ट अभी तक के नहीं आया है। तो उन लोगों के लिए थोड़ी सी सैड न्यूज ये है, थोड़ी नहीं बहुत बड़ी न्यूज ये हो सकती है अगर इसमें सुधार नहीं किया गया तो। बेसिकली रीजन क्या है कि आप लोगों ने सप्लीमेंट्री एग्जाम दिया किस लिए कि आप लोगों का साल बर्बाद होने से बच जाए, राइट। साल बर्बाद होने से बच जाने के लिए क्या होता है कि आपका रिजल्ट आ जाता, आप लोग एडमिशन कर लेते अगली कक्षाओं में अगर पास हो जाते तो। लेकिन अब यहां पे जो न्यूज निकल के आ रही है वो न्यूज ही ये है कि भाई साहब आप लोगों का rbse ने जो तारीखें थी एडमिशंस की नौवीं से लेके बारहवीं तक की, उन तारीखों को दो बार बदला गया था, जिसमें इकतीस अगस्त तक का टाइम दिया गया था। उन तारीखों में अब यहां पे बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है जो कि आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। चैनल पे नए हो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ऐसी ही Rajasthan Board से जुड़ी हर एक खबर पाने के लिए। साथ में Telegram Group का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप हमें Telegram Group में भी ज्वाइन कर सकते हैं। ये आज की लेटेस्ट खबर है सितंबर वन की, ठीक है। नौवीं से बारहवीं तक प्रवेश के लिए अंतिम तिथि ही नहीं बढ़ी, इकतीस अगस्त तक की बात कही गई थी, लेकिन तिथि लग रहा था कि बढ़ जाए क्योंकि सप्लीमेंट्री का रिजल्ट पेंडिंग में था। अब यहां पे क्या लिखा है, शिक्षा विभाग की ओर से नौवीं से बारहवीं कक्षाओं के प्रवेश की अंतिम तिथि इकतीस अगस्त तक तय की गई थी। यह तिथि गुरुवार को पूरी हो गई, मतलब बीते दिन। विभाग ने रात तक अंतिम तिथि बढ़ाने का कोई आदेश जारी नहीं किया। इस कारण अब सरकारी व गैर सरकारी स्कूलों में इन कक्षाओं में प्रवेश नहीं हो सकेगा। इससे पहले अंतिम तिथि पच्चीस अगस्त थी, जिसे बढ़ाकर इकतीस अगस्त दो हज़ार तेईस कर दिया गया था। आरटीआई एक्ट के आधार पर पहली से आठवीं तक प्रवेश सत्र पर्याप्त हो सकेंगे। तो ये भाई काफी एक जो है दुखद नहीं बोलूंगा मैं इस चीज को, लेकिन ये एक खबर ऐसी है जो स्टूडेंट को परेशान कर सकती है जिनके सप्लीमेंट्री के एग्जाम के रिजल्ट अभी नहीं आए हैं, ठीक है। मैं इसलिए ये बोल रहा हूं क्योंकि यार बच्चा जो होता है ना, वो एक अपना साल बर्बाद होने से बचाने के लिए ही कोई भी परीक्षा देता है, चाहे वो आपकी सप्लीमेंट्री हो, चाहे आपका रिवैल्यूएशन हो, चाहे आपका भाई जो भी चीजें हो। लेकिन अगर ऐसी स्थिति में उसका रिजल्ट बोर्ड के खामियों के कारण नहीं आ रहा है तो स्टूडेंट को उसका भुगतमान भुगतना ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा गलत हो जाता है। I hope कि बोर्ड इस चीज को समझे और बोर्ड अपनी तारीखों को बढ़ा दे या फिर जब या फिर रिजल्ट जारी कर दे और उस रिजल्ट जारी करने का चार दिन का समय भी दे दे कि बच्चे आप अब एडमिशन करवा सकते हो, तो ये काफी बेहतर होगा। अब देखते आने वाले समय में शायद तिथियां अगर बढ़ती हैं, आपको वीडियो बना के जरूर बता दिया जाएगा। चैनल पे नए हो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ऐसी ही Rajasthan Board से जुड़ी हर एक खबर पाने के लिए।